Hello all my dear student, welcome to our channel. आज हम बेटा बहुत कुछ इस Live Session में क्या करने वाले, डिस्कस करने वाले। सबसे पहले आपको बता दूं, सबसे पहले कुछ हम एक महीने का Study Plan बनाएंगे। और देखो अभी भी बहुत टाइम बाकी, अभी एक महीना बाकी नहीं, हालांकि एक महीना पंद्रह दिन आपके पास करीब डेढ़ महीना बाकी है। उस डेढ़ महीने में मतलब अराउंड पकड़ चलो फोर्टी फाइव डेज बाकी है। फोर्टी फाइव डेज में आप चाहो तो क्या कुछ नहीं कर सकते, बहुत कुछ कर सकते हो सर जीवन के अंदर। फोर्टी फाइव डेज क्या, एक दिन भी बेटा बहुत ज़्यादा होता है। एक दिन में फोर्टी, चौबीस घंटे होते हैं, उस हिसाब से पकड़ के चलो कि आपके पास कितना सारा टाइम है। और उसके साथ साथ बेटा अभी देखो बहुत सारे बच्चे चर्चा में कुछ ऐसी फालतू चीज़ें देख के ना, जो बच्चा पढ़ता रहेगा ना वो भी पढ़ना बंद कर देगा। हालांकि मीडिया वाले का भी कुछ काम हो नहीं हो तो अपना मतलब बोले ना टीआरपी बढ़ाने में लगा रहे थे। और इंडियन मीडिया के ऊपर भी थोड़े बात करेंगे कि यहाँ पर कुछ न्यूज़ वगैरह की बात करेंगे। और लास्ट में बेटा कुछ टाइम टेबल पे भी मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ, आपके लिए क्या करने वाला हूँ, बात करने वाला हूँ। तो चलो my dear student, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बेटा। देखो अभी कोई भी बच्चा देख रहा है वीडियो, भले कुछ भी पढ़ाई नहीं किया है, ऑलरेडी जो फर्स्ट वीडियो में लाया था वहाँ पर तीन महीना बाकी था, वहाँ पर मैं आपको Study Plan बताया था। फिर दो महीना, और एक्चुअली प्लान वीडियो बनाने का कोई मकसद नहीं था, क्योंकि जो बच्चा दो महीने से पढ़ रहा है बेटा इजीली हो सकता है। जो बच्चा अभी भी, कोई बच्चा ऐसा बोल रहा है सर मेरा कुछ पढ़ के नहीं हुआ है, तो अभी आपको अपने आप से सवाल पूछो, अरे तूने इतना साल किया क्या, अब तक तूने पढ़ाई किया नहीं, दिवाली चला गया, नवंबर चला गया, दिसंबर चला गया, तो अब तक तुमने किया क्या? अभी अपने आप को सवाल पूछो, क्या मैं उस लायक हूँ कि मैं नाइन्टी परसेंट ला सकता हूँ? अपने आप को अभी देखो, आपको डीमोटिवेट नहीं करो, आप इजीली अच्छे से अच्छा पढ़ाई करके भी नाइन्टी परसेंट ऊपर आराम से ला सकते हो। पर कैसे लाना है सर? देखो नाइन्टी परसेंट लाने के लिए मैं तो यहाँ पर बोलूँगा, मेरा काम है बोलना, मेरा काम है बताना, पर करना आपका काम है। देखो हर एक बच्चों का अलग अलग स्ट्रेंथ होता है, अलग अलग वीकनेस होता है। जैसे मेरी बात करूं, मैं Accounts में स्ट्रांग हूँ, तो अपन मैं ओसी, एसपी, इकोनॉमिक्स, मैथ्स में थोड़ा बहुत वीक हूँ, इंग्लिश में तो और भी ज़्यादा वीक हूँ। तो यही चीज़ें अपने आप को पूछना है सर, अरे मैं थियरी सब्जेक्ट में सर अच्छा हूँ, पर Accounts में वीक हूँ, सर मैथ्स में वीक हूँ। और बहुत सारे एक ही बच्चे बोलते सर मैथ्स का रिवीजन तो समझ ही नहीं आता, Accounts का रिवीजन तो समझ ही नहीं आता। और यही सब चीज़ों का होता है बेटा। अगर चाहो, अगर दिल से पढ़ाई करने चाहो ना, तो तीन दिन में पूरा इकोनॉमिक खत्म कर सकते हो, ओसी खत्म कर सकते हो। पर अपने आप से जब तक बेटा अपने आप से अंदर से तुम बोलोगे नहीं कि भाई अभी मुझे पढ़ना है, मेरा फ्यूचर का क्या होगा, उसके अकॉर्डिंगली क्या करेंगे, बात करेंगे। तो यहाँ पर बेटा Study Plan class 12 के लिए हम बात करने वाले आज क्या क्या करने वाले हैं। उसके पहले छोटा सा बेटा यहाँ पर देखो, हालांकि ये वीडियो मैंने पहले सोचा था आपको बनाऊं, ये थंबनेल मैंने ऐसा बना के रखा था। अगर आप आज के दिन भी बेटा मीडिया का कोई भी पेज खोलोगे ना तो यही बोलेगा अरे मोदी सरकार आया था, लॉकडाउन लगने वाला था ये। अभी जब से देखना आपने ऋषभ पंत, अपना क्रिकेटर ऋषभ पंत का एक्सीडेंट हुआ, सारे मीडिया उधर पहुंच गए। अरे उसकी गर्लफ्रेंड ने वो बोला, सचिन तेंदुलकर गया, विराट कोहली गया, इसने ये ट्वीट किया वो ट्वीट किया। अरे एक इंसान का एक्सीडेंट हो गया तो इतनी पूरी दुनिया पीछे पड़ गई, हर दिन तो हजारों का एडमिशन होता है। कोई पूछा, सिंपल सा लॉजिक है, अगर लॉकडाउन हुआ था आपको पता रहेगा इंडियन मीडिया, अमिताभ बच्चन को लॉकडाउन हुआ, अमिताभ बच्चन ने पेशाब किया, अमिताभ बच्चन ने ये खाया, नाश्ता किया, वो खाया, अमिताभ बच्चन सो गए, पूरी दुनिया, अरे बाकी करोड़ों लोगों को हुआ उसको कुछ भी नहीं पड़ी है। तो इसी का बेटा मीडिया पे कोई भी न्यूज़ देखो, अपने मैं तो घर पे आप सभी को बोलता हूँ, माँ बाप न्यूज़ देखते बोलो एक काम करो, न्यूज़ बंद करो, पेपर छपवा लो। मेरे घर पे भी यही सीन है बेटा, हर दिन हर दिन अगर मैं मंथली की बात करता हूँ, मंथली बेटा मैं करीब पकड़ चलो मैं तीन साल का करीब दो हजार रुपया बेटा, दो हजार रुपया तीन साल का, थ्री इयर्स का क्या करता हूँ, न्यूज़पेपर आता है, दो हजार रुपया इजीली अफोर्ड कर सकते हो। अभी कितने साल, तीन साल तक बेटा, समझ में आ रहा है बेटा। हिंदुस्तान टाइम्स छपा लो, तीन साल तक दो हजार रुपये में आपके घर पे न्यूज आएगा। उस न्यूज़पेपर को पढ़ो, पढ़ने से क्या होगा, आपका रीडिंग सुधरेगा, आपका नॉलेज बढ़ेगा। और न्यूज वाला जो पेपर में लिखा होता है हंड्रेड परसेंट सही होता है। रिसर्च से कुछ आर्टिकल ऐसे पढ़ोगे डेफिनेटली आपका क्या होगा, हेल्पफुल होगा। और देखो मेरी मेरी लाइफ की बात कर रहा हूँ, मैंने घर पे न्यूज़पेपर डाला था, आज नहीं तो करीब करीब पाँच या छः साल से न्यूज़पेपर मेरे घर पे आ रहा है, हर दिन आते जाता है। अभी तो मेरे पास बजट बढ़ा के मैंने टाइम्स ऑफ इंडिया डलवा दिया, मतलब टाइम्स ऑफ इंडिया डलवाएगा तो करीब दो हजार रुपये एक साल का लगेगा। इतना बड़ा पेपर आता है, घर पे सब लोग सुबह उठते टीवी देखना बंद कर दे, सुबह उठते कुछ नहीं तो पेपर का एड तो देखते, अरे आज बिग बास्केट के ये डील है, जोमेटो पे ये डील है, ऐसा खाली पेपर टर्न करते करते भी इंग्लिश आ गया। मेरे डैडी को इंग्लिश आ गया, मम्मी को इंग्लिश, सोचो मम्मी टेंथ तक पढ़ी है, डैडी भी टेंथ तक पढ़े, खाली बस पेपर ऐसे घुमाते गए घुमाते गए, ऑटोमेटिकली उनको इंग्लिश आ गया। तुम बिलीव नहीं करोगे बेटा, ये पन फैक्ट है। आपके मम्मी पापा की बात करो, घर पे खाली छपवा दो बेटा, दो हजार रुपया कोई बड़ी बात नहीं है, क्लियर है आपके लिए, तो बस इजीली सब कुछ आ जाएगा। और अगर इंडियन मीडिया की बात करें, टोटल बेटा 180 कंट्री में इंडिया का रैंक आता है 150, मतलब तुम सोचो 180 कंट्री इंडिया, उसमें से कितना रैंक आता है 150 है बेटा। कोई नंबर, ये कोई अच्छा नंबर नहीं है कि 80 में से 150 आ गया। अरे 80 में से करीब इंडिया का 180 कंट्री में से अगर इंडिया का अगर एक से 10 के नंबर में आता तब जाके मानते कि Indian media are one of the best level की मीडिया है, क्लियर है। पर ऐसा होता नहीं है बेटा, समझ में आ रहा है बेटा।
मतलब तुम ही सोचो 150वां नंबर इंडियन मीडिया का आता है और उस पर तुम बिलीव करते हो बेटा, इस इम्पॉसिबल। जैसे ये सब चीजें हैं, जैसे यहाँ पर कुछ भी देखो और हर मीडिया में कुछ ना कुछ रहता है, आपने देखा रहेगा। पांच पंचायती लोगों को भेगा बिठा देते और प्लानिंग करते, अरे ये मोदी सरकार ये करेंगे, मोदी सरकार का लॉकडाउन लगेगा, देखो ये भी आ गया, स्कूल बंद, बाजार बंद, ये सब होगा बंद, अरे कुछ भी बेटा करते ये लोग के तुम सोचने जाओगे आपका टाइम खराब होगा, उससे अच्छा ये सब चीज़ों पे ना पड़ो, यही अच्छा। और पढ़ाई की बात करें बेटा, पढ़ाई अभी देखो बहुत सारे बच्चे पहले टाइम टेबल की बात कर लेते। देखो टाइम टेबल यही है, कोई चेंज हुआ नहीं, अगर होता तो भी हमको क्या है बेटा। खाली कोई बच्चे बोल रहे सर इकोनॉमिक का एग्जाम है ना, वो आपने बोला था नौ मार्च की जगह अभी ऐसा सुनने में आ रहा है तेरह मार्च को, अरे हो जाएगा तो तभी की बात तभी, अभी तो फिलहाल पढ़ाई करो, क्लियर है। और मैं इस बात से हैरान हूँ, मैं अभी रिसेंटली गूगल पे गया था सर्च करने के लिए कि now time table, new HSC time table, Maharashtra board की साइड पे तो ओपन ही ना, बाकी और मीडिया पे गया, कहीं ना कहीं और कुछ ना कुछ चालू हो गया। मतलब तुम सोचो, अभी मेरे को जान तो बोलना तो नहीं है, मतलब हम सर्च करने कुछ और जा रहे हैं, पहुंच कहीं और जा रहे हैं, कहीं एडल्ट साइड पे चले जा रहे हैं, वहां से कुछ और कहीं, मतलब कुछ भी यहाँ पर चल रहा है बेटा इंटरनेट की दुनिया में। तो फोन से जितना दूर रहो आपके लिए अच्छा है। सर कौन सी ऐसी बातें हैं जो अभी मैं पढ़ाई, बेटा टाइम टेबल आप सभी को पता ही है, डिस्कस करने की जरूरत नहीं है, मैंने ऑलरेडी इंस्टाग्राम पे भी डाला है, Telegram चैनल भी डाल दिया है। ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी को अपना इंग्लिश का एग्जाम है, टाइमिंग आप सभी को पता है ग्यारह से दो के बीच में। उसके बाद है बेटा हिंदी, मराठी, आपको बैक टू बैक सारी एग्जाम है। ट्वेंटी फोर फ्राइडे को अपना संस्कृत का एग्जाम है, ट्वेंटी फाइव को ओसी, ट्वेंटी एट को एसपी, थर्ड मार्च को अपना मैथमेटिक्स, नाइन मार्च को इकोनॉमिक, और उसके अगले दिन बेटा टेंथ मार्च को फ्राइडे को अपना वापिस से किसका आ जाएगा, बुक की एग्जाम, Book-Keeping की एग्जाम आ जाएगा। और आप सभी को पता है बेटा टाइमिंग क्या है, अगर दो एग्जाम की बात करें तो आपका तीन से छः का, मतलब आफ्टरनून और इवनिंग का टाइम है। कौन सी बेटा, इकोनॉमिक और Book-Keeping. देखो सारी जो आप पढ़ाई काम करो, रिवीजन कराना मेरा काम है, एग्जाम के दो दिन तीन दिन पहले Live Session कराना मेरा काम है, सब कुछ हम काम परफेक्ट करेंगे। आप बस खाली पढ़ाई करना क्या करो, चालू रखो, बाकी का सारी जिम्मेदारी मेरे पे छोड़ दो। आप टेंशन मत लो कि सर कैसे पढ़ाई करें क्या करें, डोंट वरी। और कुछ हमारी चैनल पे लूप होल्स भी है, जैसे मैं संस्कृत नहीं पढ़ा सकता, हमारे पास मैथ्स के इतने सब दो टीचर नहीं कि भाई आपको मैथ्स करा सके, हिंदी भी चल रहा है अपने पास, थोड़ा कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है बेटा। जैसे भी मराठी चल रहा है तो मराठी का थोड़ा ही अपना पोर्शन बचा है, कहीं ना कहीं है। पर हमारी चैनल पे आपने देखा रहेगा ओसी, एसपी, इकोनॉमिक्स, Accounts के लिए, इंग्लिश के लिए भर भर के आपके लिए क्या है, अवेलेबिलिटी है। तो हालांकि ऐसा जरूरी नहीं है कि एक ही चैनल पे आपको सब कुछ मिल जाए, हालांकि कहीं ना कहीं तो लूप होल्स तो रहेगा। जैसे मेरी बात करें, सभी चीज़ों में परफेक्ट नहीं हो सकते। जैसे मैं स्टार्टिंग में बोला, आपको अपनी स्ट्रेंथ डिसाइड करना है कि आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आपकी वीकनेस क्या है, और आप अपने आप को पूछो कि मैं क्या नब्बे परसेंट लाने के काबिल हूँ, क्या मेरे को सिक्सटी परसेंट लाने चाहिए, क्या मेरे को फिफ्टी परसेंट लाने, क्या मेरे को फेल होना चाहिए। ये भी अपने आप से पहले पूछो। अगर आप ला सकते हो बेटा डेफिनेटली मेहनत कैसे करनी है, क्या करनी है, अभी हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले देखो, मैंने बहुत सारी प्लानिंग आपके लिए लिखी है। देखो बहुत सारे बच्चे इसको फॉलो करते रहेंगे, नहीं करते, तो मेरी एक बात हो, आपने आप दिमाग में क्लिक करो तो नोट पेड फोन पे आप लिख सकते हो कौन सी कौन सी प्लानिंग करना है। सबसे पहली प्लानिंग क्या है बेटा, आप जब भी सोते हो उसके पहले एक क्या करो, नोट प्रिपेयर कर दो कि आप अगले दिन क्या पढ़ने वाले हो। जैसे अभी अपने पास एक महीना बचा है, सर एक महीने में मैं कैसा पढ़ूं? अरे कुछ बच्चा रहेगा एक दिन में बुक भी कंप्लीट कर सकता है, कोई बच्चा रहेगा एक दिन में एक चैप्टर भी नहीं पढ़ सकता। तो उसके लिए कैसे क्या पढ़े, देखो अभी बता रहा हूँ, जब से आप सोने के पहले, अभी भी आप सोने जाओ, वीडियो खत्म होने के बाद सोने जाओ तो पहले सोचो कल मैं क्या पढ़ूंगा, कितने बजे क्या पढ़ूंगा, कितने चैप्टर मेरे को कवर करने, क्लियर, उसके अकॉर्डिंगली। और इतना सारा भी प्लानिंग मत करो कल मैं पूरा इकोनॉमिक खत्म कर दूंगा, कल मैं पूरा, अरे इतना भी नहीं करना, इतना छोटा सा ही करना है कि इजीली उस टास्क को दो। अपने आप सोने से पहले एक टास्क रखो कि कल मेरे को सुबह ये कंप्लीट करना है, कुछ भी हालत में हो जाए, इतना छोटा सा टास्क रखो, इजीली आप कंप्लीट कर सको, वैसा क्या करो, टास्क रखो, क्लियर है। सेकंड चीज होता है बेटा, अगर आप मॉर्निंग में जो भी बच्चे उठते हैं, एक चीज देखा, उठ के ऐसे ही सीधा बैग लेके कहीं चले जाते हैं। अरे उठने के बाद थोड़ा आप एटलीस्ट बॉडी को ऐसे रिलैक्स तो करो। अरे कुछ नहीं आता तो स्कूल में पता है ऐसे ऐसे सिखाया तो एक दो तीन चार पाँच छः सुबह मैं यही एक्सरसाइज करता हूँ, तो आप ये भी कर सकते हो ना, और कोई बड़ी बात नहीं है। अरे सर योगा, अरे योगा करना, ये कान से सांस लो, ये कान से छोड़ो, बस वही तो सब योगा, छोटा मोटा एक एक्सरसाइज कर लो। कोई ज्यादा हार्ड में ऐसा नहीं बोलो जिम जाओ दो सौ मीटर रनिंग करो फटाफट, अरे ऐसा कुछ नहीं, नॉर्मल योगा करना है, हाथ ऊपर हाथ नीचे, कमर को ऐसे हिलाओ, बस हो गया इन शॉर्ट। मतलब थोड़ी एक्सरसाइज करो, आपके लिए क्या होगा, अच्छा रहेगा, क्लियर है बेटा। और सेकंड, पहला होगा बेटा सोने के पहले आप लिख लो, उठने के पहले उठो तब क्या करो, थोड़ी एक्सरसाइज करो, और एक्सरसाइज करने के बाद ही आप क्या करो, पढ़ना बैठना चालू करो, क्लियर है। और देखो अभी एक चीज कॉमन होता है, जैसे एग्जाम नजीक नजीक आएगी ना, कुछ ऐसे महान आत्मा वो आएगी बाहर, बोलेगी आपको अभी जो पढ़ा है वही पढ़ने का, नया कुछ पढ़ो मत। अरे बेटा ऐसा नहीं होता, जो आपको डिफिकल्ट लगता है वो तो पढ़ना ही पड़ेगा ना। ऐसा है कि बस जो मेरे को इजी लग रहा है वही मैं पढ़ते जाऊँ वही पढ़ते जाऊँ, एग्जाम में वही आने वाला नहीं है, डिफिकल्ट में से भी आएगा। सब कुछ पढ़ना है और बुक का सब कुछ इंपॉर्टेंट है बेटा, कोई भी टॉपिक इरिलेवेंट नहीं है, क्लियर है, कभी बता रहा हूँ। जैसे मैंने इकोनॉमिक का ऑब्जेक्टिव, ओसी का, एसपी का, बीके का, इंग्लिश का भी हमने जो बताया कि आपको मेन मेन टॉपिक, अरे वो सब आएगा, हाँ सर आएगा, पर उसके चांसेस नाइन्टी परसेंट है, टेन परसेंट कहीं और से भी आ सकता है। मतलब इंपॉर्टेंस करोगे तो नाइन्टी परसेंट ही ला सकोगे। अगर आपकी प्लानिंग नाइन्टी फाइव अबव है तो बेटा आपको खुद से पढ़ाई करनी पड़ेगी। और सर मोटिवेशन तो चाहिए ना, हर दिन मोटिवेशन कहाँ से मिलेगा? अरे बेटा मोटिवेशन कहीं से ढूंढने जाने की जरूरत नहीं, मोटिवेशन खुद ही होते हैं। अपने माँ बाप को पूछो, क्लियर है बेटा? अपने माँ बाप को देख लो, वही अपने क्या होगा सबसे बड़े मोटिवेशन रहेंगे, क्लियर है? अपने आसपास देख लो, अपने घर को देख लो कि नहीं भाई मेरे को अभी आगे और कहाँ तक पहुंचना है, क्लियर है? अभी रिसेंटली एक बच्चा पूछता है सर पढ़ लिख के कुछ सैलरी मिलने वाली नहीं। अरे तुम जरा सर्च करना गूगल पे कि जिसकी सैलरी बेटा ईयरली सौ करोड़ के ऊपर ऐसे कितने लोग रह गए, हजारों लोग हैं बेटा जिनकी सैलरी सौ करोड़ के ऊपर है सालाना, सौ करोड़, एक करोड़ की बात नहीं करो, सौ करोड़। जब तुम बेटा पढ़ाई करने से बहुत पैसा मिलता है, ऐसा जरूरी नहीं है कि बिजनेस करो तो ही अच्छी सैलरी मिले। अरे बेटा ऐसी कोई बात नहीं है, पढ़ाई लिखाई करो अच्छे से अच्छा आपको हेल्पफुल हो जाएगा। अभी देखो मैं अभी पहले बताया डिफिकल्ट चैप्टर है बेटा, पढ़ना आपको ही पड़ेगा, कोई उसको आपको बोलने आने वाला नहीं कि भाई तू पढ़ तू पढ़ तू पढ़। डिफिकल्ट चैप्टर आपको डिसाइड करना, आपको खुद से पढ़ना पड़ेगा कौन सा डिफिकल्ट चैप्टर मेरे को लगता है। जैसे कोई बच्चे को मैं बोला जैसे इंग्लिश डिफिकल्ट लगता रहेगा, किसी को हिंदी मराठी, किसी को मैथ्स, किसी को अकाउंट, सबको अलग अलग बेटा सबकी स्ट्रेंथ है। अपनी स्ट्रेंथ खुद देखो, उस पर भरोसा करो। कोई और बोलता है जैसे मैंने Study Plan तो बता दिया सर हर दिन मैथ्स का ये करो, अभी जो बच्चे का मैथ्स हो गया वो क्या करेगा, जो बच्चे का इको हो गया क्या करेगा, जो बच्चे का Accounts हो गया वो क्या करेगा, वो सबकी बात करो। और Accounts का रिवीजन सेशन भी मैं करा रहा हूँ, अपने पास इकोनॉमिक भी चल रहा है, उसके बाद पेपर सॉल्विंग और सब कुछ होने वाला है बेटा, बस आपको पढ़ना है। अभी आपके लिए मैं चाहता था कि इलेवन ट्वेल्थ वाले बच्चे एक सही डायरेक्शन में जाए, तो इसके लिए अलग से एक चैनल बना दे के चलो भाई वहां पर खाली इलेवन ट्वेल्थ वाले बच्चे ही आए, Hemal sir live class. बाकी और थर्टीन वाले के लिए चलो यहाँ पर आगे यही चैनल पे फोर्टीन फिफ्टीन सब लेक्चर आपको लिए क्या होगा, हेल्पफुल हो जाएगी, क्लियर है। अभी देखो हर दिन बच्चा पढ़ तो लेता है, मैंने बोला चलो Study Plan करो, उसने डिसाइड किया आज इको के दो चैप्टर करूंगा, ओसी के दो चैप्टर करूंगा, एक मैथ्स कर लूंगा, एक आध एसपी कर लूंगा और Accounts का एक दो सम कर लूंगा। पूरे दिन का पैकेज बना लिया भाई ने, रात को सोते हुए पूरे दिन का पैकेज बना लिया। सुबह उठा, सर सबसे डिफिकल्ट मेरे को लग रहा था Accounts, तो मैंने Accounts का एक सम कर लिया, चलो अच्छा है सर, और थोड़ा अच्छा लगा तो मैं शाम को कर लूंगा एक सम। थोड़ा ओसी छोटा मोटा पढ़ लिया एक चैप्टर, इको छोटा मोटा पढ़ लिया, चलो मैं एसपी स्टूडेंट हूँ तो एसपी पढ़ लिया, इंग्लिश का छोटा मोटा ग्रामर वगैरह देख लिया। अभी रात को सो गया, अरे सोने के पहले जो भी पढ़ा उसका क्या करना होता है, रिवीजन करना होता है। अगर आपने रिवीजन नहीं किया तो समझ लो बेटा आपने सेवेंटी का टारगेट किया, सिक्सटी आएगा। अगर आपने रिवीजन किया रहेगा, अगर आप सोच रहे हो कि मेरे को एटी परसेंट लाना है, अगर आप हर दिन रिवीजन करते हो तो एटी का एटी फाइव लाने के चांसेस है। पर अगर आप रिवीजन करोगे नहीं तो आपने एटी परसेंट डिसाइड किया, कंपलसरी मैं बता रहा हूँ आपको सेवेंटी परसेंट ही आके रुक जाएगा, क्लियर है। और कोई इसमें बड़ी बात नहीं है, क्लियर है। अभी देखो जैसे जैसे एग्जाम आते जाएगा ना बेटा, एक चीज अपने में डेवलप करो। देखो हमेशा देखो एक बोर्ड की एग्जाम ट्वेल्थ में एक ही बार आने वाली है आपकी, हर साल ट्वेल्थ की बोर्ड की एग्जाम आने वाली नहीं है। क्लियर है? तो हमेशा एक ही बात याद रखो बेटा, अभी थोड़ा थोड़ा हेल्दी चीजें खाना चालू करो। अभी जैसा मैंने बताया कि हर दिन मॉर्निंग में एक्सरसाइज करो, दो बादाम खाओ, दो काजू खाओ। चलो इतनी अपने पास पैसा नहीं है तो कम से कम वड़ा पाव तो मत खाओ। जैसे ऑयली चीज खाओगे, वड़ा पाव, कटलेस, कुछ ऑयली चीज खाओगे बेटा आपको ही प्रॉब्लम होगा। ना ही इंसिडेंट, सपोज एग्जाम टाइम पे आपको पेट में कुछ ज्यादा दुखना चालू हुआ और भी कुछ ज्यादा बीमारी बीमारी हो गई तो बेटा आपको ही, और ऑलरेडी आपको पता ही ठंडी इतनी गिरी है, बाहर दोपहर में चले जाओ गर्मी इतनी लगेगी, तो दोनों बेटा एटमॉस्फेयर एक साथ मिलते हैं तो बेटा कहीं ना कहीं बीमारी तो हो ही रही है। और आप अगर न्यूज़ चैनल देख लो तो बीमारी नहीं है तो भी ऑटोमेटिकली आपको बीमारी आ जाएगी। क्लियर है? तो ये चीज़ बेटा याद रखो, हेल्दी हमेशा हेल्दी खाओ। अभी सर पढ़ाई तो कर ले, चलो बुक लेने तो पढ़ाई आपने बोला था, सुबह उठ गया, एक्सरसाइज कर लिया, टाइमिंग कर लिया, सब कुछ कर दिया, पर सर मेरा फ़ोन को मैं छोड़ नहीं पा रहा हूँ, सर फ़ोन की बहुत याद आने लगती है, क्या करूँ? देखो अभी बता रहा हूँ, मैं नाइन्टी परसेंट बच्चों को बोल रहा हूँ कि सर एक काम करो, बच्चों को यही बोल रहा हूँ कि आप जब भी पढ़ने बैठो फोन को स्विच ऑफ कर दो। टेन परसेंट लोग ही इंप्लीमेंट करेंगे, कितने? खाली दस टका, सौ में से दस लोग ही इंप्लीमेंट करेंगे, बाकी के नब्बे परसेंट फोन को क्या करेंगे, साइलेंट करेंगे, या तो नोटिफिकेशन म्यूट करेंगे, या तो इंटरनेट बंद करके रख दी। अरे कंप्लीटली फोन को क्या करो बेटा, स्विच ऑफ कर दो। अगर आपने साइलेंट किया रहेगा ना, पढ़ते पढ़ते पानी पीने भी उठे ना, अरे फोन में क्या है, किसी का फोन तो नहीं आया, किसी का मैसेज तो नहीं आया, वापिस से नेट ऑन करेंगे देखेंगे किसी का मैसेज तो नहीं आया, ये तो नहीं आया। यही तो सब तकलीफ है ना बेटा अपनी, कि हम फोन से इतने जुड़ गए कि उसको जुदा नहीं कर पा रहे। और ये चीज बेटा अभी एक चीज आप समझ लो, जब तक फोन को आप अपने से जुदा नहीं कर पाओगे तो आप जीवन में कुछ भी नहीं कर पाओगे। क्लियर? आपकी जिंदगी खाली पबजी, फ्री फायर सब में रहेगी। अभी देखो, अभी भी मैं नहीं बोला, आप में नो डाउट आप अच्छी गेम खेलते हो, गेम में भी करियर है बेटा, गेम में भी करियर है, सभी में करियर है। अभी आज की ऑल ओवर द इंडिया वाली जनरेशन है, आप कहीं पे भी जाओ हर एक चीज में आपके लिए क्या है बेटा, करियर है। क्लियर है बेटा? अभी जैसे मैंने अभी आपको फर्स्ट पॉइंट क्या बताया था, सबसे पहले आपको याद होगा कि नहीं याद होगा, बिफोर आप सोने के पहले क्या करो बेटा, पूरा का पूरा एक समरी बना दो कि कल मैं सुबह उठ के ये पढ़ने वाला हूँ। अभी हर दिन सुबह उठो बेटा, कम से कम पांच मिनट तक एक्सरसाइज कर सकते हो ना, कोई बड़ी बात नहीं है सर, ऐसा ऐसे करो एक्सरसाइज हो गया। थोड़ा बहुत पांच से दस मिनट तक एक्सरसाइज करो, नहीं है तो थोड़ा वॉकिंग करके आओ, थोड़ा गार्डन में थोड़ा घूम के आओ। सारे सीधा उठ के मुंह धो के पढ़ाई करने उठो, एक्सरसाइज करो, नहाओ धो, फ्रेश होके पढ़ाई करो। नो डाउट ठंडी ज्यादा है बेटा, पर आप अभी आपका दिल करता है सुबह आराम से उठो। ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि जो बच्चा रात को बारह बजे सोया रहेगा सुबह पांच बजे उठ के नहीं, आप रात को बारह बजे सोए नो डाउट आठ बजे उठो, आठ बजे नहा धो के पढ़ाई करना चालू करो। पर अभी बच्चों लोग के साथ एक और प्रॉब्लम आती है, सर कॉलेज में प्रीलिम्स चालू हो गई है और कॉलेज वाले बोलते हैं अगर प्रीलिम्स में अच्छे मार्क्स नहीं आए तो बोर्ड में तू फेल हो जाएगा। अरे बेटा कुछ भी नहीं ऐसा होगा। कॉलेज वाले इसके लिए एग्जाम ले रहे कि आप पढ़ाई करो, अदरवाइज कॉलेज वाले को कोई शौक नहीं एग्जाम लेने का। क्लियर है, डन। उसके बाद है बेटा जो मैंने बताया बेटा, डिफिकल्ट चैप्टर भी आपको पढ़ना है, इजी चैप्टर भी आपको रिवाइज करना है। इजी चैप्टर तो आपने ऑटोमेटिकली पढ़ लिए रहेंगे, पर जो भी आपको डिफिकल्ट चैप्टर लगते हैं बेटा सब कुछ पढ़ाई आपको करना है। क्लियर है। और देखो अभी बता रहा हूँ, मोटिवेशन कहीं पे ढूंढने मत जाओ। कोई बच्चा इतना स्मार्ट है हर दिन संदीप महेश्वरी मोटिवेशन, विवेक बिंद्रा मोटिवेशन, अरे वो तो मोटिवेशन देख के तुम अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। क्लियर है। मोटिवेशन बेटा खुद से ही हासिल होता है, कहीं और तुम्हें कोई मोटिवेट कर सकता नहीं है। क्लियर है बेटा। उसके बाद होता है एवरी डे आपने जितना भी दिन में पढ़ा है हर दिन का क्या करना है, आपको रिवीजन सेशन क्या करना है, स्टार्ट कर देना है। और अभी बता रहा हूँ बेटा, खाने में अभी थोड़ा क्या करो, कंट्रोल करो, हेल्दी फूड खाओ, ऐसा भी नहीं जंक फूड पे मत जाओ। अभी बता रहा हूँ बेटा, हर दिन अच्छे से अच्छा हेल्दी फूड खाओ। और देखो हर दिन इतना याद रखो बेटा, फोन को कम से कम कम से कम पढ़ाई करते हो चार घंटा पढ़ाई करो, चार घंटा फोन को स्विच ऑफ करके रखो, आपके लिए अच्छा है। क्लियर है बेटा। और लास्ट में यही बोलना चाहूंगा बेटा, जितना आप अपने आप पे भरोसा करो, किसी और पे भरोसा मत करो। अभी कोई बच्चा पूछेगा पढ़ाई करना चालू किया, दोस्त लोग इतने इतने कमीने दोस्त लोग होते हैं ना, तूने पढ़ाई करना चालू किया ना, फोन करेंगे अरे भाई आ रहा है खेलने के लिए, अरे बेटा मेरा, मैंने भी ऐसा बोलेगा, मैंने भी कुछ पढ़ाई नहीं है, मैं तो कुछ पढ़ाई नहीं, अरे तू क्यों पढ़ रहा है, चल चल खेलने जाएंगे, और अपने को डीमोटिवेट करके खेलने जाएंगे। और वो भाई साहब पहले पढ़ लिया रहता है, फिर पढ़ने के टाइम खेलने आता है। समझ में आ रहा हूँ मैं क्या बोल रहा हूँ? वो आपका दोस्त तो पहले पढ़ लिया रहेगा, फिर आपको बोलेगा अभी नहीं, हम तो लड़के लोग बहुत होशियार होते हैं, नहीं अपना दोस्त अपने से कभी गद्दारी कर सकता नहीं है। सर ऐसा तो लड़कियों में होता है, लड़कियां बोलती हमने पढ़ लिया और हमको बोलती कुछ पढ़ाई नहीं, कुछ पढ़ाई नहीं, अरे पर वो सब पढ़ ली रहती, क्लियर। और हम लोग लड़के लोग हैं, थोड़ा टाइम मिला नहीं कि फोन में गेम खेला नहीं, थोड़ा टाइम हुआ नहीं कि थोड़ा बाहर भी घूमने गए नहीं, तो यही सारी चीजें बेटा आप पे लागू होती है। क्लियर। अभी बता रहा हूँ बेटा, पढ़ाई खुद से करो, खुद की इच्छा से सोचो कि भाई अभी मुझे पढ़ना है, तो ही आप आज इजीली हासिल हो जाओगे। और कॉलेज वाले धमकी भी देते हैं, अगर तूने देखो कम मार्क्स आए तो पेरेंट्स को बुलाएगी, हॉल टिकट नहीं देगी। आज तक कभी सुना है कि कोई बच्चे को हॉल टिकट नहीं दिया है? कभी सुना है? अटेंडेंस, अरे बेटा अभी अटेंडेंस बिटेंडेंस गया भाड़ में, अभी पढ़ने पे ध्यान दो। अभी बोल रहा बंग बिंग बाहर में गया, अभी मरीन ड्राइव को जहाँ घूमने जाते हो बेटा वहां थोड़ी देर साइड में रखो कंप्लीटली बेटा। दो महीना है, देखो जनवरी फरवरी दो महीना है बेटा। मार्च की बेटा दस तारीख को आप क्या हो जाओगे, फ्री हो जाओगे शाम को। ग्यारह तारीख से जो करना है वो करना, जो खाना है वो करना, पर अभी अपने आप पे क्या करो, भरोसा रखो। अभी जो बच्चा हो रहा है सर कुछ भी पढ़ाई नहीं किया, उसके लिए क्या करना है, अरे डोंट वरी, इंपॉर्टेंस पढ़।
खाली तू मैंने जो दिया है इंपॉर्टेंस पढ़, नहीं है तो Telegram चैनल पर जुड़ जाओ, लिंक मैंने दिया ही है। इंस्टाग्राम पे मैसेज करके भाई सर मेरे को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का लिंक दो, मैं वहां पर भी आपको भेजने के लिए रेडी हूँ। पर तू पढ़ने के लिए क्या होना चाहिए, रेडी होना चाहिए। क्लियर है? वरना मैं बोलते रहूंगा बोलते रहूंगा बोलते रहूंगा, वरना मेरे को कोई शौक नहीं है बेटा रात को दस बजे लाइव आने के लिए। मैं चाहता तो खुद भी सोचा, मतलब नहीं भाई कुछ बनाते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा बेटा। और अभी बता रहा हूँ बेटा, जितना दूर रहोगे, देखो टाइम टेबल यही है। अभी कोई बच्चा अभी चर्चा कर रहा है सर टाइम टेबल इकोनॉमी का एग्जाम, अरे बेटा जब भी आएगा तब ये पता है ना, इतनी पहली एग्जाम इंग्लिश है, ये सब है, है ना इकोनॉमी का एग्जाम, पढ़ाई करना चालू करो, आगे का कुछ टेंशन मत लो। क्लियर है बेटा? और कुछ किसी को डाउट रहेगा तो आप डेफिनेटली बेटा कमेंट करो, चलो हम आंसर देते, दस मिनट है आपसे हम बातें भी करते हैं, सब आंसर भी लेते हैं। क्लियर है बेटा? सर मुझे अभी तक प्रॉब्लम है कि प्राइवेट, सर अभी तक, अरे प्राइवेट दे रहा है तो आपके लिए तो और भी अच्छी है ना, नहीं कॉलेज जाने की मगजमारी, आपका हर दिन का पाँच घंटा तो ऐसे ही बच रहा है ना, तो आप खुद से पढ़ाई करना चालू करो। वेरी गुड। देखो अब बच्चा बोल रहा है मैंने आपके वीडियो से ओसी, एसपी और इको तीनों खत्म कर लिया, Accounts भी खत्म कर लिया। अरे इंपॉर्ट नीचे डिस्क्रिप्शन में जाओ, सब कुछ आपके लिए मैंने दे के रखा है। क्लियर है? No problem. Yes sir, yes बेटा, वेरी गुड सर। मैथ्स का बेटा देखो एक्चुअली हमारी चैनल पे मैथ्स अब तक एक्चुअली कैसा होता है देखो, सारे टीचर मिलने इम्पॉसिबल। हालांकि कुछ बच्चे अभी भी डिमांड करते हैं सर एक काम करो सर मराठी में इको पढ़ाओ, मराठी में ओसी पढ़ाओ। अरे बेटा एक्चुअली टीचर तो मिलने चाहिए पढ़ाने के लिए। Hemal Sir तो अभी भी रेडी है, कोई टीचर मिले, Hemal Sir खाली Accounts पढ़ा सकते हैं, वो भी इंग्लिश में। मराठी तो हम मतलब इतना आता है, इतना भी नहीं आता कि हाँ भाई मैं बोल सकूँ कि मुझे मराठी बहुत अच्छे से आता है, पर हाँ इतना आता है कि थोड़ा बहुत बोल लेता हूँ, कहीं पुलिस वाला पकड़े तो मैं उसको मांडवली कर सकता हूँ, उतना तो मेरे को आता है। सर अभी से स्टडी स्टार्ट करते हैं क्या? अरे हाँ बेटा अभी से स्टार्ट करो, प्लानिंग करो, एग्जीक्यूट करो और डेडिकेशन करो, डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगा, ये मेरा प्रॉमिस है आपको। सर प्लीज टाइम टेबल बता दो। ये टाइम टेबल देखो अभी बताओ, दिन के अभी आपको अगर नाइन्टी नाइन्टी फाइव लाना है तो पाँच से छः घंटा पढ़ो। अगर आपका सब कुछ हो गया तो नो डाउट चार चार घंटे जैसे मैंने बताया इजीली पढ़ो, इजीली आपका सब कुछ अच्छे से हो जाएगा। क्लियर है? कोई भी सर आईटी का एग्जाम कब होगा बेटा? जैसे दस मार्च को खत्म होगा तो जहां तक मुझे लग रहा है आपकी कॉलेज वाले अट्ठाईस मार्च तक आसपास क्या करेंगे, अट्ठाईस मार्च के आसपास क्या करेंगे, आईटी की एग्जाम ले लेंगे। और आईटी की एग्जाम सबकी अलग अलग होगी, एक टाइम नहीं होगी। मतलब जैसे ही कॉलेज में और कंप्यूटर रहेगा उस हिसाब से आपको अलग अलग टाइम पे बुलाएंगे, आपके लिए क्या होगा, अच्छा होगा। हाँ सर हर दिन कितना घंटा पढ़े? देखो अभी बता रहा हूँ, कोई बच्चा ऐसा रहेगा जो पाँच घंटे पढ़ता रहेगा और कोई बच्चा ऐसा रहेगा जो एक घंटे पढ़ता रहेगा और पाँच घंटे के बराबर होगा। अभी आपको डिसाइड करना है कि पाँच घंटे पढ़ना है कि एक घंटा पढ़ना है, मतलब एक घंटा नहीं पढ़ना है, मतलब चार पाँच घंटे पढ़ना है। आपको डिसाइड करना है कि कैसे करूँ।
सर स्टडी कहाँ से करूँ पता कैसे चलेगा? अरे स्टडी वहां से करो जो तुमको सबसे सिंपल लगे, जो तुमको सबसे सिंपल लगे, जो तुमको सबसे अच्छा आता हो। क्लियर है सर? एडमिट, अरे बेटा वो सब कुछ मैं कराऊंगा, बाकी कोई भी चीज पे आप, हाँ बेटा इंग्लिश ग्रामर के लेक्चर सब कुछ आपके लिए आ जाएगा, आप टेंशन मत लो, मेरी तरफ से यहाँ पर सब कुछ आपके लिए अवेलेबल मिल जाएगा, आप उसका टेंशन मत लो। सर मुझे कुछ याद ही नहीं होता, तुझे याद कैसे रहेगा बेटा, क्योंकि तूने पूरा दिन फोन ही देखा है, रील्स ही। सिंपल सी बात है, अगर पूरा दिन आप फोन देखोगे तो आपको याद, देखो हर दिन फोन देखने से क्या होगा पता है, आपका दिमाग काम करना बंद कर देगा, दिमाग काम करना बंद करेगा, दिमाग सोचना बंद कर देगा, सोचना बंद करेगा तो याद करना बंद कर देगा, तो आपको ही प्रॉब्लम होने वाली है बेटा। तो इसके लिए अभी बोल रहा हूँ कर दो, अभी भी कुछ भी डाउट रहेगा बेटा नीचे देखो वहां पर लाइव चैट पे Telegram का लिंक दिया, वहां पर जुड़ जाओ, सब कुछ लिंक वहां पर मिल जाएगी। कोई लिंक नहीं मिल रही है तो देखो इंस्टाग्राम का भी मेरा दिया है, वहां पर भी मेरे को मैसेज करो, मैं सारे जन का रिप्लाई देता हूँ। एक्सेप्ट कुछ बोले रहेगा, कोई बोलेगा सर ये सम सॉल्व करके दो, अरे मैं यहाँ पर क्या तुम्हारा सम सॉल्व करने के लिए बैठा हूँ, आपको अगर इंपॉर्टेंट कुछ डाउट रहेगा तो मैं सॉल्व करने के लिए बैठा हूँ। फिर तुम बोलेगा सर ये पूरा सम ही सॉल्व करके दो मेरे को, अरे बेटा तू खुद से कर, कुछ डाउट रहेगा तो पूछ सर ये सम में कहाँ मिस्टेक दो मैं बताऊँ, सर पूरा सम ही सॉल्व करके दे दो, अरे कुछ भी सर ये कॉलेज से प्रोजेक्ट मिला है सर करके दो, अरे ये सब बच्चे बोलने लगते हैं। अरे सर मेरे पास तो फोन ही नहीं है बेटा, वेरी गुड, तो आप किस में देख रहे हो? Yes sir you are, thank you thank you sir. नहीं सर, अच्छा पाँच बजे उठ जाते हो, वेरी गुड सर। अभी जो बच्चे का सब कुछ पढ़ाई करके हो गया बेटा, कर, हो गया, अभी आप थोड़ा थोड़ा क्या करो, रिवीजन सेशन क्या करो स्टार्ट करो, आपके लिए क्या रहेगा, अच्छा रहेगा। क्लियर है? और जो बच्चा अभी बोल रहा है बेटा याद नहीं होता तो याद करना पड़ेगा। जैसा मैंने बोला सुबह उठो, प्लानिंग करो, योगा करो, थोड़ा अपने आप को टाइम दो बेटा, डेफिनेटली याद होगा। फ़ोन को थोड़ा स्विच ऑफ करो, ये सब चीज़ों को थोड़ा थोड़ा याद करोगे आपको हेल्प होने वाली है। क्लियर है? और वीडियो अच्छा लगे तो बेटा बस छोटी सी रिक्वेस्ट है, लाइक करो, अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड में फॉरवर्ड कर दो, और कुछ भी नहीं चाहिए, बस यही आपसे क्या कहे रिक्वेस्ट है बेटा। और जो भी बेटा डाउट रहेगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में डाल देना, क्योंकि बहुत सारे बच्चे लोग का आ रहा है किसका आंसर दूँ किसका आंसर नहीं दूँ। आ, सर अभी स्टार्ट नहीं किया है ना, अरे बेटा अभी कुछ भी स्टार्ट नहीं किया है। आप आइए जुड़िए बेटा, अपनी दूसरी चैनल है, वहाँ पर भी आपके लिए बेटा स्पेशली वहाँ पर हम लाइव लेते हैं बेटा, कि आपको जो भी डाउट रहेगा ऑन the spot क्या हो जाए, सॉल्व हो जाए। क्लियर है? आपके लिए भले के लिए लाइव ले, हमको तो कोई शौक नहीं है, आप आओ बेटा, आपके लिए अच्छा रहेगा। तो यहाँ पर बेटा खत्म होता है। Thank you so much बेटा, आप सब जुड़े। और अभी बोल रहा हूँ बेटा, आप पढ़ाई करते रहो, आपका भला होने वाला है। क्लियर? और किसी का भला होने वाला नहीं ना, आप पढ़ाई करोगे मेरा भला होगा ना किसी और का भला होगा, भला आपका खुद का होगा। क्लियर है?
तो चलो थैंक यू बेटा, bye bye, thank you so much, thank you, thank you, thank you, bye bye, bye bye, thank you, thank you.